और ये केले का बगान है जहाँ से वो वायरल हो जाता है। केले का बगान दिखा दीजिए जरा सा। केले का बगान है, यहीं पे आता है, ब्रश करता है, छोटे बच्चे के साथ खेल कूद करता है और मस्ती करता है। और देखते ही देखते सोशल मीडिया पे उनका एक गाना वायरल हो जाता है। उन दिनों को अगर अमरजीत जयकर जी आप याद करते हैं तो क्या जेहन में बातें आती हैं? वो सुबह किस तरीके से आपकी लाइफ को मोड़ दिया और यहाँ तक पहुँचा दिया?
हाँ, मैं घर से मतलब रियाज़ करके मैं निकलता हूँ मतलब सुबह-सुबह एकदम पूरा और मैं इधर आता हूँ मतलब टॉयलेट करने ही आता हूँ।
हम्म।
बस टॉयलेट कर रहा था, उसके बाद फिर मतलब कैमरा अ, इधर आके मैं गाना ही गाता हूँ।
हम्म।
तो क्यों क्या है ना कि इधर शांति आप देख रहे होंगे पूरा माहौल, तो आके हाँ, एकदम और 2 बच्चा था मेरे साथ पीछे-पीछे आया क्योंकि उसका खेत है, तो इधर खेत में बाव हुआ था तो वो आया था दोनों देखने, मतलब बच्चा ही है खेलने आया था लोटता-पोटता है, तो वो दोनों ऐसे ही टॉयलेट कर रहा था, हमको नहीं पता था कि वो टॉयलेट कर रहा है।
माहौल अच्छा है। हम्म। हम्म। अच्छा।
हम वीडियो ऐसे करके गाना गाने लगे, जब बाद में बैठे अ, अपलोड करने के लिए तो अरे ये टॉयलेट कर रहा है, तो फिर हम वही लिख लिख दिए कि मुझे नहीं पता था कि ये टॉयलेट कर रहा है, मैंने गा दिया गाना, वो वीडियो हो गया वायरल एकदम से मज़ा आ गया।
हाँ। हम्म, अच्छा लग रहा है आज भी।
हाँ, बहुत अच्छा, वो दिन को याद करते हैं कि एक एक डेढ़ ए 1 महीना पहले हम क्या थे, अब क्या है, तो बहुत खुशी होती है क्योंकि मेहनत सबको करना चाहिए।
हाँ, हाँ। आपने कहा कि एक महीना पहले हम क्या थे, हम उसी बात पे आते हैं। हम जब आ रहे थे तो हम रास्ते में एक जगह रुके, भाई साहब से हम पूछे कि भाई साहब अ, अमरजीत जयकर के यहाँ जाना है, तो बोला वो तो पगला है। तो हम बोले ऐसे काहे बोल रहे हैं? अरे हम आज की बात नहीं कर रहे हैं, हम तब की बात कर रहे हैं जब वो रोड पे चलता था, कहीं जाता था, गाना गुनगुनाते रहता था, लोग उसको पगला कहता था। तो हम बोले आज की तारीख में कहाँ है? तब उन्होंने कहा कि हम तो, हम भी चाहेंगे उससे मिलने के लिए।
हाँ।
क्या इसकी सच्चाई है, लोग आपको पागल कहते थे?
बिल्कुल कहते थे, अब हमारे पेरेंट्स ही कहते थे, दूसरे को तो छोड़ दीजिए, दूसरा अगर आपको गाली भी दे ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अब घर का व्यक्ति आपको अगर रोके, कोई काम में बाधा डाले तो बहुत बुरा लगता है।
हम्म। हम्म।
दूसरा कुछ भी करता मतलब नहीं रहता है, जैसे आपको भी कोई दूसरा कुछ भी करे मतलब नहीं रहता है। तो लोग पागल कहते थे, गाली देते थे, जो हाँ, गाली भी जो ज़हन में आता था वो करते थे।
गाली भी देते थे?
मैं तो सर नीचे करके चलता था कि अरे भाई चलो देने दो, कोई मेरा भी वक़्त आएगा, लेकिन भ ऊपर वाले ने सुना, बात पहुँच गई।
तो घर के लोग कौन गाली देते थे? मम्मी पापा, भाई बहन, पड़ोसी?
देखिए शुरुआती में आपको सब बोलेंगे, अगर आप जॉब भी नहीं कर रहे हैं, अगर आस-पड़ोस के व्यक्ति को अगर जॉब लगता है तो ताना मिलेगा ही कि देखो फलाना का बेटा वो कर लिया, तुम अभी तक यही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सबका एक टाइम आता है, मेरा भी ऊपर वाला का।
अब वो लोग आपसे क्या कह रहे हैं?
कौन? वो लोग बच्चे को सिखाते होंगे कि अब तू भी करो कुछ अच्छा।
जो लोग आपको गाली देते थे, उसके तरफ बन जाओ।
हाँ, हाँ, एकदम ये तो कन्फर्म है।
हम्म।
हाँ, कन्फर्म है।
तो रिटर्निंग आप उनसे अब क्या कह रहे हैं आप?
हम तो यही कहेंगे कि मेहनत करें उसके बच्चे भी, अगर मेरे से जहाँ तक होगा सहयोग करेंगे।
हम्म। हम्म।
हाँ।
मतलब सहयोग करेंगे?
हुँ, हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
किस लेवल का सहयोग करेंगे?
जिस लेवल का हो।
हाँ, जो भी सहयोग चाहिए करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
बिल्कुल।
जो आपके दोस्त हैं, जो आपके साथ पढ़े लिखे, आज वो अमरजीत जयकर से क्या चाहता है और क्या कहता है?
मेरा आज तक कोई दोस्त रहा ही नहीं है। जो भी रहा है वो मतलब के लिए दोस्त रहा है। मेरा ऐसा अभी तो कोई दोस्त ही नहीं है मेरा। जहाँ तक हम पढ़ाई की बात करें तो जो मेरा
के लिए क्या इसकी सच्चाई है? लोग आपको पागल कहते थे?
बिल्कुल कहते थे। अब हमारे पेरेंट्स ही कहते थे। दूसरे को तो छोड़ दीजिए, दूसरा अगर आपको गाली भी दे ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अब घर का व्यक्ति आपको अगर रोके, कोई काम में बाधा डाले तो बहुत बुरा लगता है। दूसरा कुछ भी करता मतलब नहीं रहता है, जैसे आपको भी कोई दूसरा कुछ भी करे मतलब नहीं रहता है। तो लोग पागल कहते थे, गाली देते थे, जो हाँ, गाली भी जो ज़हन में आता था वो करते थे।
गाली भी देते थे?
मैं तो सर नीचे करके चलता था कि अरे भाई चलो देने दो, कोई मेरा भी वक़्त आएगा, लेकिन ऊपर वाले ने सुना, बात पहुँच गई।
तो घर के लोग कौन गाली देते थे? मम्मी पापा, भाई बहन, पड़ोसी?
देखिए शुरुआती में आपको सब बोलेंगे, अगर आप जॉब भी नहीं कर रहे हैं, अगर आस पड़ोस के व्यक्ति को अगर जॉब लगता है तो ताना मिलेगा ही कि देखो फलाना का बेटा वो कर लिया, तुम अभी तक यही है। तो सबका एक टाइम आता है, मेरा भी ऊपर वाला का।
अब वो लोग आपसे क्या कह रहे हैं?
कौन?
जो लोग आपको गाली देते थे,
बच्चे को सिखाते होंगे कि अब तू भी करो कुछ अच्छा।
उसके तरफ बन जाओ।
हाँ, हाँ, एकदम ये तो कंफर्म है। हाँ, कंफर्म है।
तो रिटर्निंग आप उनसे अब क्या कह रहे हैं आप?
हम तो यही कहेंगे कि मेहनत करें उसके बच्चे भी, अगर मेरे से जहाँ तक होगा सहयोग करेंगे। हाँ।
मतलब सहयोग करेंगे?
हुँ, हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
किस लेवल का सहयोग करेंगे?
जिस लेवल का हो, हाँ, जो भी सहयोग चाहिए करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
बिल्कुल।
जो आपके दोस्त हैं, जो आपके साथ पढ़े लिखे, आज वो अमरजीत जयकर से क्या चाहता है और क्या कहता है?
मेरा आज तक कोई दोस्त रहा ही नहीं है। जो भी रहा है वो मतलब के लिए दोस्त रहा है। मेरा ऐसा अभी तो कोई दोस्त ही नहीं है मेरा। जहाँ तक हम पढ़ाई की बात करें तो जो मेरा 1-2 दोस्त था, तो वो लोग हमको सिर्फ अ, एग्ज़ाम जब देने गए थे 10th का तब रूम पार्टनर था, तो वो वो 2 दोस्त हैं, वो अच्छा है, तो बाद बाकी कोई नहीं है, सब मतलब के लिए बनते हैं। जी।
लेकिन इस संघर्ष की जो कहानी है, अमरजीत जयकर खुद इस संघर्ष के साथ चलता है और इस मुकाम तक पहुंचता है।
सर खुद चलना पड़ेगा, जब तक आप खुद नहीं चलिएगा तब तक कुछ नहीं हो पाएगा। जी।
मतलब खुद को मेहनत करना पड़ता है।
हाँ, बिल्कुल, अगर अगर आपको टीचर अगर पढ़ाने के लिए आते हैं आपके घर पे, आपको लिखा के चले जाते हैं तो याद तो करना आपको होगा, वो तो कल आके सुनेंगे। तो वही चीज़ है, मेहनत आपको ही करना पड़ेगा, लोग सिर्फ समझौता देंगे उस पर, मेहनत आपको करना पड़ेगा।
और इस मेहनत को आपने करते रहा लगातार।
हाँ, ये चल रहा है।
अगर आपसे हम पूछें कि आगे क्या कुछ बेहतर करने वाले हैं, तो क्या जवाब होगा अमरजीत जयकर जी का?
गाने बेहतरीन आएँगे, अगर हमारे बिहार की जो जनता है बहुत प्यार देती है, ये चीज़ तो मुझे पता चल गया। मुझे नहीं पता था कि इतना प्यार देते हैं, भर भर के दे रहे हैं यूपी बिहार मतलब पूरे।
झोली भर भर के।
हाँ एकदम, मतलब लग रहा है कि हाँ बिहार में जब भी अगर हम कहीं भी जाते हैं तो बिहार का जहाँ तक बात आता है तो जब हम बोलते हैं कि हम बिहार से हैं तो बहुत प्राउड करता है, अरे भाई बिहार से हो, वहाँ ऐसे ऐसे करते हैं, तुम यहाँ से निकले, तो लगता है कि हाँ अब बिहार का कुछ है, तो बहुत अच्छा लगता है। जी।
आ, मम्मी पापा भाई बहन लोग का जो अब प्यार है, पहले वाला प्यार में कितना कुछ बदला?
हाँ, अब बदला है थोड़ा थोड़ा बहुत बदला है कि हाँ चलो अब लड़का सेट है, चलो दो पैसा कमा लेगा कहीं से भी, लोग जानने लगे तो अब ठीक है।
काम वगैरह आ रहे हैं?
हाँ हाँ काम कर, काम सब आ रहा है।
आज की तारीख में खुश है अमरजीत?
हाँ बहुत बहुत खुश हैं, भगवान सबको ऐसे ही खुशी दे जैसे मुझे दे रहे हैं।
ये जगह तक पहुंचने का जो सफ़र है आपका, कुल कितने समय लगे?
आठ नौ साल लगा है, आठ नौ साल पूरा का पूरा। इससे पहले हम डांस भी सीखते थे, कराटा भी सीखे हैं और उसके बाद म्यूज़िक में आ गए। क्योंकि हमारे एक टीचर थे, हम आइडियल पब्लिक स्कूल में पढ़ते थे चंदन चौक पे, तो उसमें एक सर थे, वो बोले थे कि अगर बचपन में अगर किसी को पता चल जाए कि तुम इस चीज़ में बेहतर कर सकते हो तो उसी पे काम करो। तो वो चीज़ मेरे माइंड में थी कि और हाँ कि चीज़ों को एक्सप्लोर करो। जैसे कि मान लीजिए कि हम कैरम बोर्ड खेल के देखते हैं, बैडमिंटन खेल के देखते हैं, हॉकी खेल के देखते हैं, किस में बेस्ट मेरा होता है, किस में लोग बोलते हैं कि हाँ तू इसमें जा सकता है। तो सब बोलते थे डांस में भी मैं अच्छा था, लेकिन उसमें कुछ अच्छा नहीं हुआ। तो फिर म्यूज़िक ऐसे स्कूल में सैटरडे सैटरडे मैं गाता था, तब वहाँ से मेरा स्टार्ट हुआ कि अच्छा हम भी गा सकते हैं, स्टार्ट हुआ।
और गाने की शुरुआत आपने कर दिया?
हाँ, गाने की शुरुआत कर दिया।
अच्छा, आप तो लंबा दूरी तय किए, बड़े बड़े चेहरे और बड़े बड़े स्टार से मिले, क्या कुछ सीखा आपने उनसे और क्या कुछ निर्देश मिला?
मैं तो सबसे पहले ज़िक्र किया कि जो छोटी छोटी बारीकी चीज़ होती है ना, लोग जिसको इग्नोर करते हैं, वो चीज़ वहाँ बहुत काम आती है। शायद ऊपर वाले की थी दुआ, जो हम मुझे संस्कार जो मिला, जहाँ तक अच्छा ही संस्कार मिला, वो संस्कार मेरे साथ है और वो काम दे रहा है अभी। और उन लोग से बहुत कुछ सीखने को मिलता है, छोटी छोटी बारीकी गाने में कि हाँ इसको कैसे गाना है, इसको कैसे रिप्रेजेंट करना है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
आस पड़ोस घर के जो इर्द गिर्द लोग रहते हैं, वो आप क्या चाह रहे हैं आपसे?
<laughs> अब तो चाह रहे हैं कि मतलब और अच्छा करो और थोड़ा सा हम लोग को भी ध्यान दो।
हम्म, जैसे कैसा ध्यान दें?
ध्यान दो, बच्चे हैं उन पे भी ध्यान दो कि वो भी कुछ कर पाएँ, चाहे कोई भी स्थिति में हो, डगमग हो, तो थोड़ा सा ध्यान लो। हाँ, मेरे से जहाँ तक होती है हम करते हैं।
जो बच्चे आपकी वीडियो में दिख रहे थे, छोटे छोटे बच्चे, <laughs> वो आप क्या कह रहे हैं आपसे?
अब आपसे ही हम पूछते हैं, बहुत सारे लोग बोले हो कि स्क्रिप्टेड है वीडियो, अभी आप आए तो वो नंगा था या नहीं था?
वो तो पैंट नहीं पहने हुआ था।
नहीं, उसकी मम्मी भी बोली ना कि उसको पैंट बनाते हैं खोल के फेंक देता है।
आप उससे बातचीत कर रहे थे।
हम बात हम उससे बातचीत वहाँ पे बैठ के हम उससे कर रहे थे, बोले कि तू भी वीडियो में, तो बोलता ना ना रहा भाई, तो वो ऐसा ही है, तो कोई स्क्रिप्ट नहीं था, वो ऐसे ही दोनों टॉयलेट करने, क्योंकि बच वो सच्ची पहचान, नहीं नहीं, बच्चा जो होता है ना छोटा छोटा, वो एक दूसरे से सीखता है।
हाँ, अरे वो सच्ची कहानी थी और वहां से एक पहचान आपको मिलनी थी।
अगर मान लीजिए अगर वो किसी को एक लपड़ मार तो वो भी देखता है मार के कि क्या होता है, तो वो जब टॉयलेट करने के लिए तो वो भी करने लगा, तो ऐसा ही होता है।
देखा देखी इसको कहते हैं, देखौसी कहते हैं।
दे, हाँ, देखा, हाँ, देखसपन, देखसपन, हाँ।
हाँ, देखा अच्छा, वो गाने का क्या बोल था जिस गाने से एक बड़ी पहचान मिली, अब बड़ा चर्चा, उसको थोड़ा सा हम गुनगुना दें।
दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। हो रब दी कसम यारा, रब दी कसम। जी।
यही वो गाना है जिसे एक पहचान मिली।
जी जी जी।
अच्छा।